चलिए दिवाली के इस मौके पर आज आपसे शेयर कर रही हूँ ये five amazing money magical tips. अब वो क्या हैं, जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. Welcome to Invincible Passion Talk Show. और दिवाली के इस शुभ मौके पर उम्मीद करती हूँ आपने हमारे उस धनतेरस के और दिवाली के वीडियो को देखने के बाद अपने उस सेलिब्रेशन की तैयारी कर ली होगी। इसी मौके पर आपसे मिस ना हो ये five magical money tips share कर रही हूँ। इससे पहले शेयर करूँ, जल्दी से जुड़ जाइए हमारे इस परिवार से और ज़रूर बताएं आपके जीवन में इस साल आपको क्या नया खास अनुभव हुआ। अब मनी मैजिकल टिप्स। जिस दिन लक्ष्मी पूजा हो, लक्ष्मी पूजा के दौरान अगर आपके पास घर में एक सिल्वर बोल है, सिल्वर चांदी की कटोरी है, आमतौर पर लोग चांदी का सिक्का भी ले आते हैं जिसमें गणेश लक्ष्मी जी बने हो, लेकिन इसको करने के लिए आपके पास चांदी की एक कटोरी हो और एक चांदी का सिक्का हो जिसमें गणेश लक्ष्मी या किसी भी भगवान जी, किसी भी धर्म से जुड़ी कुछ चीज़ें ना हो, उसमें कोई अमाउंट लिखा हो चलेगा, पर किसी भी रिलीजियस या धर्म से जुड़ी कोई तस्वीर या इमेज ना हो। लक्ष्मी पूजन के दौरान, और ये तब अगर आपको अपनी लाइफ में धन की समृद्धि चाहिए, मनी रिलेटेड फाइनेंशियल अबंडेंस और ग्रोथ चाहिए, वरना करने की ज़रूरत नहीं। चांदी की एक कटोरी लीजिए, उसको गंगा जल से भरिए और उसमें रख दीजिए ये चांदी का सिक्का। इसके बाद आप अपनी पूरी पूजा करिए। लक्ष्मी पूजन हो गया आपसे, और हाँ, ये धनतेरस के दिन नहीं, लक्ष्मी पूजन वाले दिन ही करना है। छोटी सी कटोरी में एक चांदी का सिक्का, उसमें आपने ये गंगा जल डाला और भर के रखा, रखे रहने दीजिए। ये आप तब तक रखे रहेंगे जब आपकी फिफ्थ डे यानी फोर्थ डे हो गया, तो आप आपकी सारी सेलिब्रेशंस हो जाएं, यानी लक्ष्मी पूजन से चौथे दिन जब आप वो आउल लेंगे, आप लॉकर में रखें या लॉकर के साइड में रखें, और आपने कौड़ियाँ धो करके उस कपड़े में रखा, लाइट येलो कपड़े में भी चलेगा, बांध के कौड़ियाँ, वहीं पे आप ये चांदी का सिक्का रख देंगे सिल्वर। और जब गंगा जल में क्योंकि डाल के आप रखते हैं, जिस दिन लक्ष्मी पूजन होता है, ग्रहों का बहुत ही पावरफुल मुहूर्त होता है, इसीलिए पूजा की जाती है। इसे आप रख दें। इससे आप नोटिस करिएगा कि आपके घर में एक तो इनकम के दो सोर्सेज बनने लगेंगे।
टेम्प्ररी कहीं से आपको एक और प्रोजेक्ट आया या आपकी साइड इनकम शुरू हो गई, जो मनी रिलेटेड प्रॉब्लम थी वो दूर हो जाएगी। इससे आप पहली चीज़ करें और ये सिर्फ साल में एक दिन लक्ष्मी पूजन वाले दिन ही किया जा सकता है। दूसरी चीज़, पहले भी मैंने आपसे मना किया कि ब्लैक अवॉइड करिए खाने में, या काला तवा, ये सारी चीज़ें मत खरीदिए इस दौरान। अब रोटी तो बनेगी, उस पर आप बनाएं। मैंने पहनने को मना किया, ख़रीदने को मना किया, यूज़ करने को नहीं। तो बहरहाल ये आप करेंगे। दूसरा टिप, आप और आपके हस्बैंड, आपके बच्चे, सबके पास जितने लूज कॉइन्स हों, जितने भी छुट्टे पैसे रहते हैं, पर्स सबका मंगाइए, क्योंकि लक्ष्मी पूजन वाले दिन जब लक्ष्मी पूजा हो गई। दूसरी चीज़, अब हाँ, बहुत सारे लोग परिवार में कार्ड्स खेलते हैं। अब ऑनेस्टली मैं ये नहीं कह रही कि आप कार्ड्स खेलने की या ताश खेलने की आदत डालें। Growing up in my family, in a Sindhi family, I always saw and I still follow, और यहाँ यूएस में भी मैं फॉलो करती हूँ। अब क्या करती हूँ वही आपसे शेयर करें। घर में जितने लोग हैं, जिनके उनके लूज कॉइन्स भी होते हैं, निकालें, आप कार्ड्स खेलेंगे। अब मुझे भी कार्ड्स खेलने नहीं आते, I am the last person जिस पर सबसे सिंपल कुछ भी हो, पाँच मिनट शगुन के तौर पर वो कार्ड्स खेलते हैं। हारना या जीतना, ऑनेस्टली इट इज़ सेड, ये मान्यता है कि शुभ होता है और आई थिंक बचपन से देखते आई हूँ। अब जब आप कार्ड्स खेल रहे हैं, सबके पास थोड़े थोड़े लूज कॉइन्स हो, बच्चे हैं उनके पास नहीं है, सबके हाथ में थोड़े थोड़े loose coins, not the rupees. This is the hack. लोग नोट निकालते हैं और खेलते हैं, उसकी जगह आप लूज कॉइन से ही खेलेंगे। पाँच दस मिनट शगुन का जो भी आप कर सकते हैं। दिस इज़ बिलीव्ड, ये लक्ष्मी पूजन वाले दिन, लक्ष्मी पूजन के बाद ये थोड़ी देर इज़ वेरी गुड। तीसरी चीज़, अब हाँ अगेन ये मैं इसलिए रिपीट कर रही हूँ कि मैं नहीं चाहती कि व्यूअर्स ये कहें मैं उन्हें ताश खेलने को सिखा रही हूँ। जी नहीं, this is just one ritual and trust me, क्यों काम करता है, कैसे काम करता है, I have no idea, but it works. अब इसीलिए मैंने कहा फाइव टेन मिनट्स आपकी श्रद्धा। तीसरी चीज़, जब आप खाना बना रहे होते हैं लक्ष्मी पूजन के बाद, आप परिवार के साथ कुछ भी खा रहे हो तो मिठाई, अगेन अगर आपको डायबिटीज़ है तो प्लीज़ मत करें, शुगर से परहेज़ है मत करें। इन ट्रू सेंस मीठे से जो आपका रिश्ता है, अपनी सेहत को ध्यान में दें, बट यूजुअली अगर मीठा ज़्यादा नहीं तो गुड़ भी चलता है। मीठा, व्हाट आई डू, तिल के लड्डू या गुड़ होता है जो प्रसाद में अगर आपने मीठा कुछ और चढ़ाया है तो गुड़, उसमें थोड़ा सा केसर और थोड़े से तिल, आप वाइट वाले तिल डालिए, उसका प्रसाद लक्ष्मी पूजन के बाद अगर आपने कुछ और भी चढ़ाया हो तो ये ज़रूर लक्ष्मी पूजन वाले दिन खाएं। ये तिल, गुड़ और केसर डाल के छोटे छोटे भी अगर टुकड़े थोड़े आपने मुंह में डाले, शुभ माना जाता है ये आपकी ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी के लिए।
आपने धनतेरस वाले दिन अपनी विश तो करी, और ज़्यादातर लोगों को अबंडेंस या मनी या फाइनेंसेस एक बहुत बड़ा हिस्सा मानते हैं जीवन की समृद्धि का। तो देखिए, पहली चीज़ मैंने आपसे सिल्वर के सिक्के की बात करी, दूसरी चीज़ अगेन यस मैंने कार्ड्स खेलने की आपसे बात करी, तीसरी चीज़ गुड़ की बात कर रही हूँ। अगेन यहाँ फिर से ये कहूँगी कि आप अपनी सेहत को देखें फिर ही करें, और अगर आप मीठा नहीं खाते, आप ये नहीं कर सकते हैं, then you can skip it, मत करिए। चौथी चीज़ क्या करें, आपको मनी में कुछ लोगों को गोल्ड पसंद होता है, सिल्वर पसंद होता है, अलग-अलग मेटल पसंद होते हैं। अब जैसे क्वार्टर, अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग कॉइन्स के डिनोमिनेशन होते हैं, जैसे यहाँ पे क्वार्टर्स होते हैं यूएस में, तो आप जिस देश में हैं उनकी जो भी करेंसी है, जो भी करेंसी का कोई भी एक सिक्का लेंगे। अब ये इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा ध्यान से। सिक्का लीजिए, उस पर ग्रीन कलर की शार्पी या पेन से लीजिए, और आप जो ये स्क्रीन पर सिंबल देख रहे हैं ये है अबंडेंस का सिंबल। ये आप दोनों तरफ बनाएंगे। लेट मी रिपीट, ये जो आप जिस भी देश में हो उसका कोई भी एक सिक्का ले लीजिए। सिक्के की साइज थोड़ी सी बड़ी हो, एकदम छोटे पे इट्स डिफ़िकल्ट टू राइट, तो थोड़ी सी ठीक हो, उस पर ग्रीन कलर से आप जो स्क्रीन पर अबंडेंस का सिंबल देख रहे हैं ड्रॉ करिए दोनों साइड। अब क्या करें, ये सिक्का आप वापस जहाँ पे आपका वो आउल की अगर तस्वीर है या छोटा सा आउल ले आए हैं उसके नीचे रखिए, यानी इस सिक्के के ऊपर आउल की तस्वीर रख सकते हैं या उसका जो भी आइडल है वो आप रख दीजिए। ये पड़ा रहेगा। चौथे दिन जब आप अपने लॉकर में रख रहे हो, ये आप उल्लू अपने लॉकर में रखेंगे, ये सिक्का अपने वॉलेट में रखेंगे और हटाएंगे नहीं। अब एक साल हो गया, तब क्या करें, तब ये सिक्का पूरे साल में आ देखिए आपको कितनी ग्रोथ हुई, ईयर आफ्टर ईयर, हर साल ये सिक्का आपके पास पड़ा रहे, करना एक ही बार है। ये तो हुई हमारी चार टिप्स। आपके साथ फिफ्थ बोनस टिप शेयर करूं उसके पहले मुझे कमेंट में बताएं कि आपका क्या लकी रिचुअल है आपके परिवार में, आपकी जनरेशन पीढ़ी दर पीढ़ी, या आपने ऐसा क्या करा है जिसने आपको अपने जीवन में, आपके जीवन में अबंडेंस दिया। और फिफ्थ टिप, इसे बोनस टिप भी कह सकते हैं। आमतौर पर कोट्स की बात मैंने आपसे बहुत एपिसोड्स में करी हुई है, लेकिन मनी को अट्रैक्ट करता है मनी, ये भी कहते हैं पैसे को पैसा बनाता है। ये आपके साथ मैंने नंबर 24 की भी टिप्स शेयर करी हुई हैं। आपके लाइफ में आप अबंडेंस किस चीज़ को मानते हैं? बहुत सारे लोग गोल्ड सिल्वर पे बिलीव नहीं करते, बहुत सारे लोग डायमंड्स पे बिलीव नहीं करते, कैश में बिलीव नहीं करते। आप अबंडेंस जिस चीज़ से जोड़ते हैं वो क्या है?
आपके लिए जिस चीज़ से जुड़ी हुई वो बात या अबंडेंस है, वो स्पेसिफिकली सोचते हुए अब आप क्या करेंगे, लीजिए एक छोटी सी हरी इलायची। आपके लिए अबंडेंस है आपकी वो फैंसी गाड़ी या बड़ा सा घर या प्रमोशन। सोचिए आपके लिए समृद्धि क्या है। वो एक इलायची लीजिए हाथ में और सोचते हुए कि वो अबंडेंस आपका मैनिफेस्ट हो, जो आप चाहते हैं कि आपके लिए क्या है समृद्धि। सोचें, इलायची हाथ में लेते हुए इलायची आप अपने पर्स में रख लें, वॉलेट में रख लें। अगर ख़राब हो जाए तो फेंक दीजिए, अगर छः महीने साल भर चलती है रखे रहने दीजिए। पूरे साल के दौरान ख़राब हो गई तो फहम मत करिएगा, फेंक दीजिए। नहीं तो पूरे साल ये इलायची आप अपने पास रखेंगे। अगली दिवाली पे ये इलायची आप किसी पौधे में बरी कर देंगे और फिर से एक नई इलायची रखेंगे। इंटेंशन क्या है? जिस चीज़ से आप अपने आप को समृद्ध मानते हैं, समृद्धि मानते हैं, वो आपने सोचते हुए इलायची रख दी अपने वॉलेट में। इट मैनिफेस्ट, क्योंकि दिवाली का पूजन किसी ख़ास ग्रहों के टाइम फ्रेम पे होता है, इसीलिए ये उपाय उसी दिन करने हैं। शेयर ज़रूर करिए और कंजूसी बिल्कुल मत करिएगा इस एपिसोड को शेयर करने में और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने में। Give us a thumbs up and a like. मिलती हूँ आपसे। Wishing you a very happy and beautiful Diwali. Take care.